इंडिया के ऊपर रॉकेट साइंटिस्ट के ऊपर अचानक से एस्पियोनाज चार्जेस लगते हैं। ये वो रॉकेट साइंटिस्ट है जिन्होंने कि हमें विकास इंजन बना के दिया, जो कि आज भी पीएसएलवी को आउटर स्पेस में ले जाने का काम करता है। तो आखिरकार क्या वाकई में एस्पियोनाज चार्जेस लगाने की ज़रूरत थी? क्या उसके पीछे कोई और भी थ्योरी है कि बाहर के जो एरोस्पेस एजेंसीज हैं या फिर एफबीआई है वो हमारे एरोस्पेस डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स को रोकना चाहती थी, या फिर इसके पीछे की पूरी रियलिटी क्या है? हमारे सामने सबसे पहले एक नाम आता है नंबी नारायणन। आखिरकार ये नंबी नारायणन थे कौन? तो नंबी नारायणन हमारे एक एरोस्पेस इंजीनियर थे जिन्होंने कि अपनी मास्टर्स प्रिंसटन यूनिवर्सिटी से डॉक्टर सारा भाई के कहने पे 1969 में प्रोसीड की थी। उनकी जो मास्टर्स थी वो रॉकेट प्रपल्शन थ्योरी के ऊपर थी और उस टाइम पे वो लिक्विड फ्यूल की बात कर रहे थे जब पूरी दुनिया केवल और केवल सॉलिड फ्यूल के ऊपर अपने रॉकेट्स चला रही थी। 1970 में वो एपीजे अब्दुल कलाम से मिलते हैं और एपीजे अब्दुल कलाम उनको काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट करते हैं कि वो लिक्विड फ्यूल और प्रोपल्शन थ्योरी के ऊपर अपना काम जारी रखें। After a decade, after a decade और टू वो अल्टीमेटली सक्सेसफुल भी हो जाते हैं, लेकिन जैसे ही वो सक्सेसफुल होने लगते हैं और 1992 में इंडिया रशिया के साथ में क्रायोजेनिक इंजन्स के ऊपर की एक डील साइन करती है, तो जो यूएसए के जो आपके प्रेसिडेंट है जॉर्ज एच डब्ल्यू बुश, वो उस टाइम पे रशिया के प्रेसिडेंट के ऊपर में चार्जेस लगाते हैं, वो उन पे फोर्स करते हैं और उनको बहुत सारी वर्ल्ड फोरम पे बदनाम करने की धमकियां देते हैं, जिससे कि वो इंडिया के साथ में अपनी डील को स्थगित कर देते हैं। डील्स के बीच में इतना बड़ा अंतर था कि जो काम फ्रांस और यूएसए 960 मिलियन और 675 मिलियन में कर रहा था, वही सेम काम इंडिया 230 मिलियन में कर रहा था। म्यांमार इंटेलिजेंस ऑफिसर्स होते हैं, उनके नाम आपको दिए जा रहे हैं यहाँ पे कि एक का नाम है आपका बेटा मरियम रशीदा और दूसरे का नाम है फौजिया हसन। ये दोनों के पास में रॉकेट्स के ब्लूप्रिंट मिलते हैं और लीक इंफॉर्मेशन होने के फ्लाइट टेस्ट डेटा को लीक करने के चार्जेस 1994 में डॉक्टर नंबी नारायणन के ऊपर आ जाते हैं। उनको 50 दिनों के लिए जेल रहना पड़ता है। इस बीच में हालात ये हैं कि उनको पूरा देश गद्दार बोल रहा है, उनको पूरा देश उनकी बदनामी कर रहा है, उनकी जो फैमिली है वो इतने बड़े ट्रॉमा से गुजरती है कि उनकी जो वाइफ होती हैं वो अगर मंदिर जाती हैं तो फिर उनको प्रसाद देने से मना कर देते हैं, ऑटो ड्राइवर्स उनको लिफ्ट देने से या फिर उनको किसी प्लेस पे पहुंचाने से मना कर देते हैं। और पूरी सोसाइटी पहले ही से डिसाइड कर चुकी है कि कौन कल्प्रिट है और कौन कल्प्रिट यहाँ पे नहीं है। अब इसी जगह पे 1996 में सीबीआई आती है और नॉट गिल्टी नंबी नारायणन को बताती है और वो सारे चार्जेस नंबी नारायणन के ऊपर से डिसमिस करती है। स्टिल सुप्रीम कोर्ट जाया जाता है और सुप्रीम कोर्ट भी सारे चार्जेस को डिसमिस कर देती है, कोई भी प्रूफ नहीं मिल पाता है। लेकिन एक आदमी को 2 साल तक गद्दार कहलाने का एक सिनेरियो बन जाता है। कई एक इंटरव्यूज होते हैं जहां पे कि डॉक्टर नंबी नारायणन से ये पूछा जाता है कि आपको क्या लगता है इस इस पूरी कॉन्स्पिरेसी के पीछे कौन था, तो फिर वो कुछ भी वो कहने से मना कर देते हैं, लेकिन फिर भी वो ये कहते हैं कि शायद से वो लोग थे जिन्हें देश की बढ़ती हुई तरक्की से बहुत बड़ी दिक्कत थी। तो हमारे सामने ये एक सोचने की बात है कि क्या हमारा मीडिया, हमारा प्रिंट मीडिया हो चाहे डिजिटल मीडिया हो, वो किसी भी खबर को बेबुनियाद तरीके से छापता है और एज अ सोसाइटी भी हम उस पर्सन को फेल कर देते हैं। गांधी जी जब छोड़ के गए थे, उनका ये कहना था एक इंडिपेंडेंट नेशन के अंदर में इंडिपेंडेंट भारत का वो जो सपना देखे हुए थे, उनका मानना था कि किसी भी बेगुनाह को सजा ना मिले, लेकिन दो साल तक वो बेगुनाह सजा झेल चुका है। उसके तौर पे आप उसको लेवरेज देते हैं, बहुत सारे आप उसे कंपनसेशंस देने की कोशिश करते हैं, लेकिन जो चार्जेस, जो जिस चीज़ से उसका नाम जुड़ा हुआ है वो पूरी तरीके से टार्निश हो चुका है। इंडिया के एरोस्पेस प्रोग्राम्स पीछे जा चुके हैं और सोचिए वही विकास इंजन आज भी पी एस एल वीज के अंदर यूज हो रहा है। दो हज़ार आठ में जब चंद्रयान टू मिशन होता है तो वही विकास इंजन होते हैं जो कि आपके चंद्रयान को स्पेस में ले जाके छोड़ते हैं। तो हमने किस तरीके से एक पैट्रियाटिक साइंटिस्ट को फेल किया। ये वो पैट्रियाटिक साइंटिस्ट है जिसके ऊपर हमने पैसे लेने का, करप्ट होने का और गद्दार होने का चार्जेस लगाया, लेकिन वही पैट्रियाटिक साइंटिस्ट जो था वो इसरो के बहुत बड़े ऑफर को, जो कि यहां से शायद से यहां पे सॉरी नासा के बहुत बड़े ऑफर को, जो इसरो से मिलने वाली सैलरी का शायद से ट्वेंटी टाइम्स ज्यादा उनको ऑफर किया गया था, वो उन्होंने ठुकरा दिया था। तो शायद से कभी मनी तो मैटर कर ही नहीं रहा था, लेकिन फिर भी अगर बहुत सारे ऐसे देश हैं जो चाहते थे इंडिया एरोस्पेस में एक्सेल ना करे, तो उन्होंने कहीं ना कहीं एक धक्का जरूर से लगाया। मेरी आप सबसे ये गुजारिश है कि प्लीज़ इस तरीके की न्यूज़ को ज़रूर से जानें, इसके बारे में और ज़्यादा पढ़ें। मैंने आपको बहुत शॉर्ट में बताया है। मेरा नाम है Arpit Nilansh Pndey और मैं आपको इस तरीके के रेगुलर वीडियोस में प्रोवाइड कराता रहूँगा। Thank you very much.